Ekran thirty S P F sunscreen, इससे रिलेटेड हम कई सारी जानकारी पर बात करने वाले हैं। कब आपको इसका इस्तेमाल करना है, किस तरह की समस्या में करना है, कैसे इसका बेनिफिट और क्या इसके साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, कैसे इसका एप्लीकेशन करना है। अगर आप जानना चाहते हैं तो अंत तक बने रहें, कैसे यह आपकी स्किन पे सूट करेगा। पहले हम जानते हैं Ekran thirty S P F sunscreen के बारे में। इसे कैलम लेबोरेटरी द्वारा बनाया जाता है। इसका जो पैक है वो थर्टी ग्राम का है। कॉस्ट जो इसका है तीन सौ निन्यानवे, जो मार्केट में ज़्यादा भी हो सकता है। Ekran thirty S P F जो sunscreen है, इसका इस्तेमाल इन तरह की समस्या में करना है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, आप बाहर जाते हैं, आपकी स्किन डार्क हो जाती है, सनबर्न हो जाता है, या आपकी स्किन का एजिंग हो रहा है सन्स की किरणों की वजह से, या आपकी स्किन में जैसे काले धब्बे पड़ रहे हैं, या आपका जो ट्रीटमेंट चल रहा है, जैसे कि आप स्किन लाइटनिंग वाला ट्रीटमेंट चल रहा है, फेयरनेस वाला ट्रीटमेंट चल रहा है, पीलिंग वाला ट्रीटमेंट चल रहा है, तब इसका इस्तेमाल करना है। तो पहले हम बात करेंगे इसे पिंपल्स में भी कैसे इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको पिंपल्स आ रहा है और आप जो कि यूज़ कर रहे हैं ट्रेटिन, या जैसे कि आप आइसोट्रेटिनोइन का कैप्सूल यूज़ कर रहे हैं, और जैसे कि आप कोई एडाप्लिन यूज़ कर रहे हैं, तो उस समय आपके लिए sunscreen बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जैसे आप धूप में जाएंगे आपका स्किन जो कि ब्लैक हो सकती है, तो उस समय आपको ज़रूरत है। या जैसे कि आपको स्किन पीलिंग चल रहा है, यानी केमिकल पील वगैरह चल रहा है, या स्किन ब्राइटनिंग का कोई ट्रीटमेंट चल रहा है जिसमें हाइड्रोक्विनोन या मोमेटाजोन या आपको ट्रेटिनोइन का कॉम्बिनेशन यूज हो जा रहा है गोरा होने के लिए, उस समय भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और उस समय जब आप जाते हैं बाहर तो उस समय आप इसे लगा के जाना चाहिए आपको sunscreen. और जैसे कि अगर आपका एजिंग हो रहा है, आपको जैसे कि सन्स की किरणों से की वजह से आपको जैसे स्किन जल जाती है जो काला होता है, जैसे मोस्टली जो सन रेज रहती है U V A and U V B, ये दोनों ही आपको हार्म पहुंचाती है। इन दोनों रेज से ही आपको जो कि तकलीफ होती है, आपकी स्किन बर्न होती है, आपकी स्किन का कालापन होता है, आपको एजिंग होता है, और आपको जैसे कि चेहरा जो आपका वह डार्कर होता है। तो उसी को प्रिवेंट करने के लिए डॉक्टर इसे देते हैं। ये बहुत अच्छा है, जैसे कि आप इसे यूज करेंगे आपको इसका फील आ जाएगा। इसके पहली बात देखा जाती है ब्रॉड स्पेक्ट्रम sunscreen है। जैसे इंडिया में अगर आप इसे लगा रहे हैं तो आपको जैसे कि जो एस पी एफ की ज़रूरत रहती है वह थर्टी एस पी एफ की ज़्यादा ज़रूरत रहती है, उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, उससे कम लेंगे तो कम इफेक्ट करता है, क्योंकि जो थर्टी यहाँ का जो रेंज है वो काफ़ी अच्छा है। थर्टी के ऊपर का एस पी एफ काफ़ी आपके लिए बेहतर रहता है। इसका जो बूट स्टार रेटिंग वो पी ए चपल बार फोर है। और इसका जो बेस है ये नॉन ग्रीसी है, यानी आप इसे यूज करेंगे तो इसका जो फील रहेगा वह ऑयली नहीं रहेगा, तो आप इसे पिंपल्स में भी लगा सकते हैं। और ये वाइट रेसिड्यू नहीं छोड़ता है। जैसे कि अगर आप लगाते हैं कोई sunscreen आप यूज करेंगे फिजिकल sunscreen, तो आप जिससे इस्तेमाल करेंगे तो आपको चेहरे पे वाइट वाइट दिखने लगता है, तो इससे नहीं होगा। और यह जो कि आपको पिंपल्स नहीं होने देगा यह, और यह बेस जो इसका वाटर रेजिस्टेंस भी है, तो अगर आप इसे एक बार लगाते हैं तो ये काफ़ी जैसे चार घंटे से ऊपर भी जा सकता है, काफ़ी अच्छा है। और ये मैट फिनिश देता है, यानी आप इसे लगाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि नहीं आपने sunscreen लगाया है। आप इसके ऊपर मेकअप भी कर सकते हैं, जैसे मेकअप वगैरह आप करना चाहती हैं या आप जैसे क्रीम वगैरह लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं इसके ऊपर।
तो इसका आप इस्तेमाल की बात करते हैं तो इसे sunscreen का तभी इस्तेमाल करना है जब आप कभी भी बाहर जा रहे हैं, उससे 15 मिनट 20 मिनट पहले अपने स्किन पे लगा के तभी बाहर जाएँ, तब आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। अगर आप धूप में चले गए उसके बाद यूज कर रहे हैं तो भी चलेगा, लेकिन बेस्ट जो यूजेस रहता है वो 15 मिनट पहले ही रहता है। ये बहुत ही अच्छा sunscreen है, ऑल टाइप स्किन पे चल रही है, ये लगा सकते हैं और इस रेंज में काफ़ी अच्छा ये sunscreen है, आप इसे परचेस कर सकते हैं। और जैसे कि अब बहुत जल्दी ही आपको प्रोटेक्ट भी कर सकता है यूवी एंड यूवी रे से, जो आपके लिए काफ़ी हार्मफुल रहती है। कभी हाँ, जैसे मॉर्निंग का जो रहता है, अगर आपको विटामिन डी की कमी है तो उस समय आप इसे मत लगाइए, क्योंकि आप लगाएंगे तो आपको विटामिन डी जो रहता है वो ऑब्जॉर्ब नहीं करेगी आपकी स्किन, तो उस समय आप इसे मत लगाइएगा। जैसे कि अगर आपका ऐसा ट्रीटमेंट चल रहा है जिसमें आपको सन्स की किरणों से बचना है तभी आप इसका इस्तेमाल करें। तो अगर आप इसे यूज कर रहे हैं तो तब तक यूज करें जब तक कि आपकी समस्या बनी रहती है। sunscreen है, आप काफ़ी समय तक इसे यूज कर सकते हैं प्रोटेक्शन के लिए।
तो अगर आप इसे।
इसे परचेस करना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं, एक बार जरूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। खुद से अगर इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है कि आपकी स्किन में जलन, इरिटेशन, रेडनेस, स्वेलिंग, इचिंग देखने को मिले, जो हर किसी में नहीं, किसी किसी में बाईफोल्ड देखने को मिल जाता है। तो अगर आप इसे ले रहे हैं डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। अगर आप वीडियो चैनल पर पहली बार विजिट किए, वीडियो जरा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। फ्यूचर में आप अपडेटेड रहना चाहते हो, मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।